पूरी साल जब हम किसी भी गमले में या किसी भी छत पर हम लगातार काम करते रहते हैं, उससे फसल लेते रहते हैं, उत्पादन लेते रहते हैं, तो वो मिट्टी जो हार्ड हो जाती है, थोड़ी कठोर हो जाती है, कड़ी हो जाती है। इस मिट्टी को हमेशा मुलायम, उर्वर और फर्टाइल और सेहतमंद बनाए रखने के लिए इसके लिए ज़रूरत है Panchgavya की। और वो Panchgavya जो किसान या गृहिणी या छत पर बागवानी करने वाले लोग या किचन गार्डन करने वाले लोग आसानी से अपने घर में बना सकते हैं। तो यूँ तो Panchgavya गाय के पांच उत्पादों से तैयार किया जाता है, जिसमें गाय का गोबर, गौमूत्र, दूध, दही और मक्खन का होना अनिवार्य है। लेकिन आम गृहिणी के घर में या छत पर बागवानी करने वाले हर व्यक्ति के घर में ये चीज़ें मिलना थोड़ा मुश्किल है। इसलिए इसका एक और आसान तरीका है। राष्ट्रीय जैविक खेती केंद्र गाजियाबाद ने जो Waste Decomposer बनाया है, ये Waste Decomposer गाय के उस पांच उत्पादों के बराबर है, गोबर, गौमूत्र, दूध, दही और मक्खन। तो पाँच दिन में अभी एक Panchgavya तैयार हो गया है। इसको पुष्ट Panchgavya या, या जो राष्ट्रीय जैविक खेती केंद्र ने जो अपना शोध किया है और जो आसानी से किया जा सकता है, इसके लिए जो अन्य पांच उत्पाद हैं, इन पांच उत्पादों में कोई भी बेसन जो आपके घर में उपलब्ध हो, किसी भी दाल का हो, ये ले सकते हैं। गुड़ आमतौर पे सबके घर में पाया जाता है। कोई भी फल, कोई भी फल जो आपके घर में रूटीन आ रहा हो वो फल ले सकते हैं। यहाँ पर इसके लिए हम केला ले रहे हैं। और इसके साथ साथ कोई भी ऑयल सीड वाला, चाहे तो आप तिल का आटा ले सकते हैं, चाहे आप सोयाबीन का ले सकते हैं, और चाहे सनफ्लावर का ले सकते हैं, और चाहे खल ले सकते हैं। इसके साथ साथ ये मेथी का आटा है। इनमें जो भी चीज़ हो आप ले लीजिए। अब हम 20 लीटर हमारा जो Waste Decomposer तैयार है, इस Waste Decomposer में एक एक करके जो हमारे ये दाल का बेसन है ये इसमें थोड़ा डालेंगे 100 ग्राम। इसके साथ साथ ये मेथी का आटा है, ये भी हम इसमें 100 ग्राम डाल देंगे। और इसके साथ साथ जो हमारा ये खल है ये इसमें डाल देंगे। और इसके साथ साथ जो हमारे पास फल हैं, ये फल भी इसके अंदर इस तरह से आप डाल देंगे चॉपिंग करके। और इसके बाद में आप गुड़ डाल देंगे। अभी इसके अंदर ये पांचों उत्पाद डालने के बाद में इसको ठीक से चला देते हैं। और चलाने के बाद ये सात से दस दिन में आपका जो Waste Decomposer युक्त Panchgavya जो राष्ट्रीय जैविक खेती केंद्र ने तैयार किया है, ये पाँच सात दिन में या दस दिन में तैयार हो जाता है। और तैयार होने के बाद इसमें वन is to ten या एक दस के अनुपात में रेशो को आप हफ्ते में, दस दिन में, पंद्रह दिन में अगर डालते रहेंगे तो आपके गमलों की मिट्टी, आपके किचन गार्डन की मिट्टी, आपके छत पर रखे सभी पौधे जो कि मिट्टी में इसको डालने से बहुत बढ़िया मिट्टी मुलायम, सुंदर और बायोलॉजिकली एक्टिव हो जाती है, जिससे मिट्टी में उपलब्ध सारे पोषक तत्व पौधों को मिलने लगते हैं और साथ ही साथ इसका पाँच परसेंट का स्प्रे भी किया जा सकता है, जिससे वो क्रॉप की कैनोपी यानी पौधों का जो हरा भाग है वो दुरुस्त रहता है, हेल्दी रहता है।